सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, इस वीडियो में हम लोग खेलों से संबंधित प्रश्न देखेंगे, यानी कि साथियों 2023 में जो भी खेल हुए हैं उनका आयोजन कहां पर हुआ है, उनमें कौन सा राज्य विजेता रहा है, इस प्रकार के हम लोग प्रश्न देखेंगे और उससे संबंधित भी कई सारी जानकारी हम लोग यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। तो ये वीडियो आप सभी की परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। कई सारे क्वेश्चंस आप लोग देखोगे अपनी परीक्षा में इस क्लास से। तो पहला प्रश्न यहाँ पर है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 की मेजबानी साथियों किस राज्य ने की है? तो किस राज्य ने की है साथियों? मध्य प्रदेश ने की है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर बात करें पदक तालिका में पहला स्थान किसने पाया था, किस राज्य ने पाया था, तो महाराष्ट्र ने पाया था। संस्करण कौन सा था? तो पंद्रहवां संस्करण था। इसका शुभंकर क्या था खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का? तो आशा और मोगली इसका शुभंकर था। और स्मार्ट मशाल की बात करें तो अमरकंटक। और अगर चौथे संस्करण की बात करें तो 2021-22 में हुआ था, जो कि पंचकुला, जो कि हरियाणा के पंचकुला में हुआ था और हरियाणा को ही पहला स्थान प्राप्त हुआ था। उसके बाद देखिए कि आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा, ये आपसे साथियों यहां पर जो है वो पूछा जा रहा है। चलिए, ऑस्ट्रेलिया करेगा, न्यूजीलैंड करेगा, भारत करेगा या साथियों पाकिस्तान करेगा? क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर बताइए भाई। चलिए, उसके बाद है कि आईसीसी पुरुष एक दिवसीय क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 की मेजबानी जो करेगा साथियों वो भारत करेगा, ये आपको ध्यान रखना है। यानी कि आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। तीसरे नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है यहाँ पर hockey tournament Sultan Johor cup 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में, फ्रांस में, इटली में या मलेशिया में? तो कहां पर साथियों इसका आयोजन किया गया था सुल्तान जौहर कप का हॉकी टूर्नामेंट का? तो मलेशिया में किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। अगर उससे संबंधित जानकारी हम लोग देखें कि hockey tournament Sultan Johor cup 2022 में विजेता टीम कौन से देश की रही है, तो भारत की रही है। ये कौन से नंबर का संस्करण था? तो 10वें नंबर का संस्करण था। इससे पहले अगर बात करें जो नौवें नंबर का संस्करण था वो 2019 में हुआ था और उसमें साथियों विजेता टीम कौन रही थी? ब्रिटेन रही थी, ये आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न जो कि आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 कहां पर आयोजित हुआ है? न्यूजीलैंड में, बांग्लादेश में, ऑस्ट्रेलिया में या वेस्ट इंडीज में? तो कहां पर आयोजित किया गया था साथियों? ऑस्ट्रेलिया में आयोजित किया गया था, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। उसके बाद अगर यहाँ पर बात करते हैं कौन से नंबर का संस्करण था, तो आठवें नंबर का संस्करण था। विजेता टीम कौन से देश की रही थी? तो इंग्लैंड की रही थी, ये आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें सातवां संस्करण 2021 साथियों, इसमें विजेता कौन सी टीम रही थी? तो ऑस्ट्रेलिया रही थी, ये आपको ध्यान रखना है।
पाँचवें नंबर का प्रश्न है कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 कहाँ पर आयोजित हुए हैं? तो कहाँ पर साथियों इनका आयोजन किया गया था? गुजरात में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, क्या होगा इसका राइट आंसर बताइए। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान रखेंगे कि छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल 2022 कहाँ पर आयोजित हुए हैं? गुजरात के अहमदाबाद में आयोजित किए गए हैं, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए, तो इनका आयोजन कहाँ पर किया गया था? गुजरात के अहमदाबाद में किया गया था। लेकिन अगर बात करते हैं कि पहला स्थान जो है साथियों किसको मिला था? सर्विसेज को मिला था। कुल 128 पदक जीते थे, जिसमें से गोल्ड इकसठ थे, सिल्वर 35 थे और ब्रॉन्ज आपके कितने थे? 32 थे। शुभंकर क्या रहा था? सवज इसका शुभंकर रहा था। थीम इसकी क्या रही थी? तो सेलिब्रेटिंग यूनिटी थ्रू sports इसकी साथियों क्या रही थी? थीम रही थी। चलिए अब उसके बाद देखिए इन्विक्टस गेम 2022 की मेजबानी किस देश ने की है, आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। बुल्गारिया ने, फ्रांस ने, जापान ने या नीदरलैंड, बताइए क्या हो सकता है साथियों इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान देंगे कि नीदरलैंड इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इन्विक्टस गेम 2022 की मेजबानी नीदरलैंड ने की है। उसके बाद अगर बात करें संस्करण की तो पांचवा संस्करण हुआ है। सातवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि क्रिकेट टूर्नामेंट पुरुष एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहाँ पर हुआ है, आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो साथियों कहाँ पर हुआ है जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे आप सभी लोग, बांग्लादेश में, भारत में या यूएई में। चलिए तो यहाँ पर आपका राइट आंसर साथियों क्या हो जाना चाहिए? यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात आपका राइट आंसर हो जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी। अगर बात करें विजेता टीम कौन रही थी तो श्रीलंका रही थी। संस्करण कौन सा रहा था तो पंद्रहवां रहा था। चलिए ये आपको ध्यान रखना। और सोलहवां संस्करण 2023 में पाकिस्तान में। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 की मेजबानी कौन सा राज्य करेगा। देखिए यहाँ पर दो तरह के प्रश्न बनते हैं। एक तो मैंने आपको बताया था कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 की मेजबानी किस राज्य ने की थी, तो, तो मध्य प्रदेश ने की थी। कहाँ पर हुए थे? मध्य प्रदेश में हुए थे। लेकिन यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का आयोजन किस राज्य में करे किया जाएगा, तो किस राज्य में किया जाएगा? उत्तर प्रदेश में किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है। उसके बाद देखिए टेनिस टूर्नामेंट डेविस कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है, तो कहाँ पर हुआ है? ऑस्ट्रेलिया में, सर्बिया में, स्पेन में या मलेशिया में। कहाँ पर हुआ है साथियों? स्पेन में हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अगर बात करें इसमें विजेता कौन सा देश रहा था, तो कनाडा देश की टीम रही थी। संस्करण कौन सा था, तो 110वें नंबर का संस्करण था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का प्रश्न जो कि आपकी स्क्रीन पर है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि बैडमिंटन टूर्नामेंट थॉमस और उबेर कप 2022 कहाँ पर हुआ था? ऑस्ट्रेलिया में, थाईलैंड में, फ्रांस में या बुल्गारिया में? तो कहाँ पर हुआ था साथियों? थाईलैंड के बैंकॉक में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। अगर बात करें ये थॉमस कप का बत्तीसवां संस्करण है और उबेर कप का उनतीसवां संस्करण है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे।
अंडर 17 महिला फुटबॉल सुब्रतो कप 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? ओडिशा में, मणिपुर में, दिल्ली में या कर्नाटक में? तो साथियों कहाँ पर हुआ है आपसे पूछा जा रहा है, तो दिल्ली में हुआ है, आप लोग ध्यान रखेंगे, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। ये अंडर 17 महिला फुटबॉल सुब्रतो कप का आयोजन तो दिल्ली में हुआ है, लेकिन विजेता टीम कौन सी रही है? नागालैंड की टीम विजेता टीम रही है और संस्करण साथियों ये आपका इकसठवां था। भारत की पहली स्ट्रीट सर्किट कार रेसिंग 2022 की मेजबानी किस शहर ने की है? हैदराबाद ने, नई दिल्ली में, बेंगलुरु ने या कोलकाता ने? तो किस साथियों कहां पर की गई है, किस शहर ने की है इसकी मेजबानी? तो हैदराबाद ने की है, आप लोग ध्यान रखेंगे। अगर संस्करण की बात करें तो उन्नीसवां इसका संस्करण था। इसका शुभंकर क्या था? तो द स्मार्ट ट्रिपल इसका शुभंकर था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। और बीसवें एशियाई खेल 2026 कहां पर होंगे? जापान में होंगे। उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है और आपसे साथियों यहाँ पर जो पूछा जा रहा है कि वो चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? तो कहाँ पर हुआ है बताने की कोशिश करेंगे साथियों, आपको ध्यान रखना है कहाँ पर इसका आयोजन किया गया है। तो ब्राजील के कैक्सियम डुसुल में इसका आयोजन किया है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। राष्ट्रमंडल खेल 2026 कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे? तो इंग्लैंड में, रूस में, चीन में या ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ पर आयोजित किए जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में आयोजित किए जाएंगे राष्ट्रमंडल खेल 2026 वाले। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी के साथ हैं तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अगर संस्करण की बात करते हैं तो तेईसवें नंबर का ये संस्करण था। पच्चीसवें सॉरी पंद्रहवें नंबर का प्रश्न आप लोग देखिए कि आईसीसी महिला T twenty cricket world cup 2022-23 का आयोजन कहां पर होगा? तो कहां पर होगा साथियों, कहां पर हुआ है? तो दक्षिण अफ्रीका इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, यानी कि दक्षिण अफ्रीका ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद देखिए कि एशियाई शीतकालीन खेल 2029 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ताजिकिस्तान करेगा, सऊदी अरब करेगा, कंबोडिया करेगा या बांग्लादेश करेगा? तो साथियों कौन सा देश करेगा? सऊदी अरब करेगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे, यानी कि एशियाई शीतकालीन खेल 2029 की मेजबानी सऊदी अरब के द्वारा की जाएगी। इसलिए आंसर जिनका भी यहाँ पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ तो बिल्कुल सही है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन, चलिए आपको बताना है कि फुटबॉल टूर्नामेंट एएफसी महिला एशिया कप 2022 खेल का आयोजन कहां पर हुआ है? श्रीलंका में, चीन में, ईरान में या इंडिया में? तो कहां पर हुआ है साथियों आपको बताना है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो किसके साथ जाएगा? इंडिया के साथ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन कहां पर किया जाएगा? बताइए कहां पर होगा शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन? भारत में, चीन में, बुल्गारिया में या दक्षिण कोरिया में? तो आपको ध्यान रखना है दक्षिण कोरिया के गैंगवोन में, गैंगवोन में किसका आयोजन किया जाएगा? शीतकालीन युवा ओलंपिक 2024 का आयोजन किया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। संस्करण की बात करें तो चौथे नंबर का ये संस्करण था।
उसके बाद देखिए एशिया के सबसे पुराने फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2022 की मेजबानी किस राज्य ने की थी? पश्चिम बंगाल ने, असम ने, मणिपुर ने या इन सभी ने बताइए। तो इस क्वेश्चन का साथियों राइट आंसर आपका क्या हो सकता है, जल्दी से बताने की कोशिश करेंगे। आप सभी लोग इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर बताइए। आंसर की बात करें साथियों ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इन तीनों राज्यों ने साथियों मेजबानी की है। अगर विजेता टीम की बात करें तो बेंगलुरु एफसी भी रही है। चलिए बेंगलुरु एफसी रही है, वी नहीं है, यहाँ पर एफसी लिखा हुआ है सिर्फ। टेनिस टूर्नामेंट लेवर कप 2022 कहाँ पर आयोजित हुआ है आपसे पूछा जा रही है। साथियों 2022 है तो भारत में, इंग्लैंड में, स्पेन में या जापान में? आप सभी लोगों को ध्यान रखना है इंग्लैंड के लंदन में इसका आयोजन किया गया था टेनिस टूर्नामेंट लेवर कप 2022 का। उसके बाद अगर विजेता टीम की बात करें तो टीम वर्ल्ड इसका नाम था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है कि फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा अंडर 17 महिला वर्ल्ड कप 2022 की मेजबानी किस देश ने की है? तो पुर्तगाल ने, चीन ने, जर्मनी ने या भारत ने। किस देश ने साथियों इसकी मेजबानी की है? तो भारत देश ने इसकी मेजबानी की है, ये आप लोगों को याद रखना है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। अगर बात करें साथियों विजेता टीम कौन सी रही है तो स्पेन विजेता टीम रही है। शुभंकर जो रहा है वो सात, सॉरी संस्करण जो रहा है वो सातवें नंबर का संस्करण रहा है। और इसके शुभंकर की साथियों जब हम बात करते हैं तो इभा इसका शुभंकर रहा है। इभा कौन है? इभा एक शेरनी है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि तिहत्तरवां स्ट्रेंजा मेमोरियल बॉक्सिंग टूर्नामेंट 2022 का आयोजन कहां पर हुआ है? चीन में, रूस में, फ्रांस में या बुल्गारिया में? तो कहां पर इसका आयोजन किया गया था? बुल्गारिया के सोफिया में इसका आयोजन किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, चलिए यहां पर आपसे पूछा जा रहा है साथियों कि international federation for equestrian sports विश्व कप फाइनल 2024 की मेजबानी कौन सा देश, कौन सा शहर करेगा? सऊदी अरब का रियाद, फिलीपींस का मनीला, वियतनाम का हनोई या ऑस्ट्रेलिया का मेलबोर्न। तो अच्छा क्वेश्चन है परीक्षा के दृष्टिकोण से साथियों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आप सभी लोगों को यहाँ पर याद रखना है कि सऊदी अरब के रियाद में international federation for equestrian sports विश्व कप फाइनल 2024 की मेजबानी करेगा कौन सा शहर साथियों? सऊदी अरब का रियाद। तो यहाँ पर आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। ये दुनिया के सर्वश्रेष्ठ शो जॉपिंग घोड़ों और सवारों के बीच एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है। उसके बाद देखिए कि चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहां पर हुआ है? पश्चिम बंगाल में, असम में, महाराष्ट्र में या आपका मध्य प्रदेश में बताइए।
तो कहाँ पर साथियों चौथी एशियाई खो खो चैंपियनशिप 2023 का आयोजन किया गया है? असम में किया गया है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। असम की बात अगर करेंगे तो असम के संबंध में आपको ध्यान रखना है कि सहायता योजना यानी कि मुख्यमंत्री कोविड 19 विधवा सहायता योजना असम में शुरू की गई थी और मुख्यमंत्री शिशु सेवा योजना कहाँ पर शुरू की गई थी? असम में ही शुरू की गई थी। अगर मध्य प्रदेश की बात करते हैं साथियों तो लाडली लक्ष्मी योजना मध्य प्रदेश में शुरू की गई थी। मुख्यमंत्री किसान कल्याण योजना भी मध्य प्रदेश में ही शुरू की गई थी और जन सुनवाई योजना भी मध्य प्रदेश में ही शुरू की गई थी। ये भी आप लोग क्या करेंगे साथियों, याद रखेंगे। चलिए अब अगर उसके बाद बात करें यहाँ पर महाराष्ट्र की, तो मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस योजना कहाँ पर शुरू की गई थी? तो महाराष्ट्र में शुरू की गई थी। पथश्री अभियान कहाँ पर शुरू किया गया था? तो पश्चिम बंगाल में शुरू किया गया था। और युवा श्री अर्पण योजना कहाँ पर शुरू की गई थी? तो पश्चिम बंगाल में शुरू की गई थी, आपको ध्यान रखना है। चलिए अब उसके बाद देखिए एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस किन दो स्थानों के बीच आयोजित हुई है? अच्छा क्वेश्चन, स्टार लगाकर इस क्वेश्चन को साथियों राइट करेंगे तो कन्याकुमारी से श्रीनगर या वाराणसी से चेन्नई या कोलकाता से दिसपुर या शिलोंग से कन्याकुमारी। तो अच्छा क्वेश्चन है, पूरे एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस साथियों श्रीनगर से कन्याकुमारी इन दो स्थानों के बीच आयोजित की गई है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद अगर देखें तो छत्तीस सौ इक्यावन किलोमीटर की इस तरह के पहले आयोजन में एक महिला एक महिला साथियों अगर बात करें एक महिला के साथ साथ उनतीस साइकिल चालकों ने भाग लिया है, यह आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए छब्बीसवें नंबर का प्रश्न है, आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पर आपको बताना है साथियों, चलिए कि जो पूछा जा रहा है शत नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा, बताने की कोशिश कीजिए। ओडिशा के भुवनेश्वर में, गोवा के पणजी में, मेघालय के शिलोंग में या आपके लद्दाख के लेह में। तो यहाँ पर आपको साथियों क्या ध्यान रखना है कि जो नेशनल आइस हॉकी चैंपियनशिप 2023 है इसका आयोजन लेह के लद्दाख में हुआ है। ठीक है, तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन कि खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया, तो कहाँ पर किया गया है? जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, सिक्किम में या हिमाचल प्रदेश में। अगर बात करें साथियों जम्मू कश्मीर में क्या किया गया है, तो बिल्कुल किया गया खेलो इंडिया विंटर गेम 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया है? जम्मू कश्मीर में किया गया है। और बात करें पहला स्थान किसका आया है, तो जम्मू कश्मीर का ही आया है। संस्करण कौन सा था, तो तीसरे नंबर का संस्करण था, ये भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील मास्टर्स 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ है, आपसे पूछा जा रहा है। नीदरलैंड में, पाकिस्तान में, स्विट्जरलैंड में या अमेरिका में। तो क्या आपको ध्यान रखना है साथियों, आपको ध्यान ये रखना है कि शतरंज टूर्नामेंट टाटा स्टील मास्टर 2023 का आयोजन जो किया गया है वो नीदरलैंड में किया गया है। तो जो लोग भी यहाँ पर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब अगर विजेता की अगर बात करेंगे तो नीदरलैंड के अनीश गिरी जीते हैं। संस्करण की बात करेंगे तो पचासीवें नंबर का संस्करण था। उसके बाद देखिए कि बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2023 का आयोजन कहां पर हुआ है। चलिए, तो भारत में, अमेरिका में, जापान में, ऑस्ट्रेलिया में कहां पर किया गया है बताने की कोशिश करेंगे। तो आपको साथियों यहां पर ध्यान रखना है कि भारत के नई दिल्ली में बैडमिंटन टूर्नामेंट इंडिया ओपन 2023 का आयोजन हुआ है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद अगर यहाँ पर बात करते हैं साथियों, अगर बात करें महिला एकल साथियों किसने जीता है तो एन सियोंग ने जीता है दक्षिण कोरिया की। पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है तो कुनल वुत विदसर ने जीता है थाईलैंड के। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन साथियों, तीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। चलिए, football tournament Spanish super cup 2023 का आयोजन कहां पर किया गया है? तो साथियों कहां पर किया गया है? सऊदी अरब के रियाद में किया गया है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी के साथ आपका आंसर जाएगा। विजेता टीम की अगर बात करें तो बार्सिलोना जो है वो विजेता टीम रही है, बार्सिलोना एफसी। उसके बाद देखिए इकतीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है कि cricket tournament road safety world series 2022 का आयोजन कहां पर हुआ है? पुर्तगाल में, चीन में, जर्मनी में या भारत में? तो साथियों कहां पर किया गया है? भारत में किया गया है, इसलिए आंसर आपका जो जाता है वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद अगर बात करें विजेता टीम कौन रही है तो भारत इसमें विजेता टीम रही है। संस्करण की साथियों जब हम बात करते हैं तो संस्करण ये वाला दूसरा संस्करण था, ठीक है, इतनी जानकारी आप लोग ध्यान रखेंगे। अब बत्तीसवें नंबर का जब हम लोग प्रश्न देखते हैं कि इसका राइट आंसर आपका क्या हो सकता है। चलिए, पूछा जा रहा है कि छत्तीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? कौन सा शहर करेगा पूछा जा रहा है। फिलीपींस का मनीला, चीन का बीजिंग, भारत के नई दिल्ली या वियतनाम का हनोई। तो यहाँ पर साथियों आपको क्या ध्यान रखना है? आपको ध्यान ये रखना है कि छत्तीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2023 की मेजबानी भारत के नई दिल्ली में की जाएगी, इसलिए आंसर जिनका भी यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी के साथ, तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। उसके बाद देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन है साथियों, और आज की क्लास का अंतिम प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर पूछा जा रहा है कि भारत में पहले विश्व टेबल टेनिस सीरीज की मेजबानी कौन सा शहर करेगा? तो भारत में पहले विश्व टेबल टेनिस सीरीज की मेजबानी करेगा हरियाणा का गुरुग्राम, बिहार का पटना, गोवा का पणजी या मेघालय का शिलोंग। तो कहां पर होगा साथियों? गोवा के पणजी में होगा, ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। तो ये थे साथियों आप सभी के लिए 33 अति महत्वपूर्ण प्रश्न करंट अफेयर के। तो हम लोगों ने देखे साथियों खेलों से संबंधित, यानी कि कौन सा खेल, किस खेल का आयोजन कहां पर किया गया था या कहां पर किया जाएगा, ठीक है। तो ये 33 अति महत्वपूर्ण प्रश्न उम्मीद करता हूं आप सभी लोगों को पसंद आए होंगे, क्योंकि परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण थे। तो साथियों मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।